हेलो स्टूडेंट्स, typescript का चैप्टर फाइव है। चैप्टर फोर देखिए तो समझ में आएगा आपको। क्लास के बारे में आपने पढ़ा था, यहाँ पे क्लास क्रिएटेड है, ये तब तक एग्जीक्यूट नहीं करेगा जब तक इस क्लास का ऑब्जेक्ट ना बनाया जाए। कभी भी क्लास के नाम पे ही ऑब्जेक्ट बनाते हैं और न्यू कीवर्ड के माध्यम से बनाते हैं। अगर मुझे क्लास के अंदर कोई कोड राइट करना है तो मैं बिना फंक्शन का कोड राइट नहीं कर सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे अलर्ट राइट किया तो ये गलत है, अगर मैं इसे कंपाइल करूँगा तो एरर आ जाएगा। तो आपके प्रोग्राम से रिलेटेड जितनी भी कोडिंग होंगी वो या तो किसी फंक्शन के अंदर होगा या फंक्शन की जगह आप ऐसे कंस्ट्रक्टर क्रिएट करोगे और कंस्ट्रक्टर के अंदर आप अपने कोड को इस प्रकार से रखोगे। तो ये सही तरीका है। क्या अंतर होगा अगर क्लास के अंदर कंस्ट्रक्टर और फंक्शन बनाते हैं तो फंक्शन कॉल करना पड़ेगा, कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि कंस्ट्रक्टर उसी वक्त कॉल हो जाता है जिस वक्त आप क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हो। अब जानिए कि क्लास के अंदर रिटर्न यूज़ करने का मतलब क्या हुआ। यहाँ देखिए मैंने एक प्रॉपर्टी क्रिएट कर लिया ऐसे, प्रॉपर्टी यानी कि वेरिएबल। अब एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ इस प्रकार से डेमो के नाम से। अगर इस प्रॉपर्टी को एक्सेस करना है तो दिस के माध्यम से ऐसे मैं एक्सेस करूँगा और फिर जो स्टोर करना है वो मैं इसमें ऐसे स्टोर कर लूँगा। अब सपोज़ कीजिए मुझे ये फंक्शन कॉल करना है तो क्या करना होगा, पहले तो ऐसे वेरिएबल क्रिएट करना होगा x के नाम से और फिर इसमें ऑब्जेक्ट क्रिएट करके मुझे ऐसे रखना होगा और फिर मैं x के माध्यम से ऐसे डेमो फंक्शन को कॉल कर सकता हूँ। ऐसा करने से तो डेमो फंक्शन का सारा कोड यहाँ आ जाएगा। तो क्या मैं अलर्ट के अंदर ऐसे डेमो को पास करूँगा तो क्या ये आउटपुट देगा हमें? नहीं। आप किसी फंक्शन को कॉल करते वक्त तब तक उसको अलर्ट के अंदर, डॉक्यूमेंट डॉट राइट के अंदर या किसी भी माध्यम से फंक्शन के आउटपुट रिजल्ट को तब तक आप डिस्प्ले नहीं कर सकते हो जब तक फंक्शन अपने बॉडी से कुछ रिटर्न ना करे। अब ये देखिए ये फंक्शन का बॉडी है। आपको रिजल्ट के रूप में अगर ये चाहिए दिस डॉट डेटा तो आपको इस प्रकार से रिटर्न कीवर्ड का यूज़ करना होगा और फिर दिस डॉट डेटा को रिटर्न करना होगा। तो जब भी किसी फंक्शन के अंदर रिटर्न कीवर्ड यूज होगा, इसका मतलब समझिए यहाँ से जो भी रिटर्न किया जाएगा वो वहीं जाएगा जहाँ से फंक्शन कॉल हुआ है। तो ये देखिए फंक्शन कहाँ से कॉल हुआ, यहाँ। तो ये जो डेटा आप रिटर्न करोगे वो कहाँ जाएगा, यहाँ पे। अब अगर आप चाहो तो अलर्ट के अंदर इसे पास कर सकते हो। अब जाकर ये रिजल्ट आपको मिल जाएगा। अब टेस्टिंग करने के लिए पहले कमांड को ओपन कीजिए, कंपाइल करना होगा। सो डेस्कटॉप पे डेमो नाम का फोल्डर है, इसी के अंदर मेरा फाइल मौजूद है। मैंने ये कमांड राइट किया ताकि ये कंपाइल हो जाए। देखिए कोई भी एरर नहीं है। अगर एरर नहीं है तो डायरेक्ट मैं एच टी एम एल फाइल को रन करूँगा। ये देखिए रिजल्ट आ गया। अब सपोज कीजिए अगर आपको एक क्लास का कोड दूसरे क्लास में यूज़ करना है तो कैसे करेंगे। जैसे ये पहला क्लास हो गया और ये रहा आपका दूसरा क्लास।
मुझे क्लास वन का कोड क्लास टू में यूज़ करना है तो पहले तो कोड यहाँ पे प्रिपेयर कर लीजिए। मैं यहाँ पे फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ ऐसे डेमो के नाम से और डॉक्यूमेंट डॉट राइट के माध्यम से सिंपली मैं यहाँ पे राइट करता हूँ टेस्टिंग। अब यही फंक्शन हमें यहाँ कॉल करना है, लेकिन फंक्शन तो तब कॉल होगा जब आप इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाओगे। तो पहले आप यहाँ पे कंस्ट्रक्टर को ऐसे क्रिएट कर लो, फिर इसके अंदर आप यहाँ पे वन का ऑब्जेक्ट ऐसे क्रिएट करो, जैसे ये देखिए वन क्लास और यहाँ पे मैंने वन के नाम से ऑब्जेक्ट क्रिएट किया। अब इस क्लास के अंदर से कोड को एक्सेस किया जा सकता है। यहाँ पे एक प्रॉपर्टी क्रिएट कर लीजिए डेटा के नाम से। अब मैं डेटा को यहाँ पे ऐसे एक्सेस करता हूँ और डेटा में असाइन कर देता हूँ न्यू वन को। अब अगर हमें न्यू वन ऑब्जेक्ट के माध्यम से कुछ एक्सेस करना है तो पहले दिस डेटा को एक्सेस करना होगा और फिर हम दिस डॉट डेटा के माध्यम से ऐसे डेमो फंक्शन को कॉल कर पाएंगे। देखिए दोनों में से किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बना है क्लास की बॉडी के बाहर, तो यहाँ पे आप टू का ऑब्जेक्ट ऐसे क्रिएट कर लो। तो ये कोडिंग कैसे चलेगा ज़रा इसको जानिए। सबसे पहले अगर टू का ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ तो टू वाले क्लास का सारा कोड एग्जीक्यूट करेगा। जैसे ही टू वाले क्लास का कोड एग्जीक्यूट किया, ये जो वन नाम का क्लास है इसका ऑब्जेक्ट बनेगा और फिर इस क्लास के अंदर से डेमो फंक्शन कॉल हो जाएगा, जिसकी वजह से ये रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ टेस्टिंग की स्पेलिंग गलत है, मैंने ऐसे सही कर लिया। अब ज़रा वापस इसे कंपाइल करते हैं, ज़रा देखिए कोई भी एरर नहीं आया। अगर एरर नहीं है तो सिंपली आप एच टी एम एल फाइल को रन करके देख सकते हो। ये देखिए रिजल्ट आ गया। वीडियो अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करें। हमारे वेबसाइट पे विजिट करें और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे क्लिक करें ताकि आपको हमारे ऑनलाइन क्लासेस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हो सके। wap institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।